गुड मॉर्निंग क्लास, सभी बच्चे फिर से आज मेरे साथ जुड़ जाएं। और जैसा कि हमने कल चैप्टर पढ़ा था natural resources and their conservation, तो आज हम उसी से आगे पढ़ेंगे। सभी बच्चे अपना कॉपी किताब लेकर बैठ जाएं, जो भी मैं वर्ड मीनिंग्स बोलूँ उसको नोट कर लेना और अच्छे से ध्यान लगाकर पढ़ना है। आपको नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। कल हमने पढ़ लिया था फॉरेस्ट्स तक, जंगल के बारे में मैंने बता दिया था। उससे आगे है वाइल्ड लाइफ। वाइल्ड लाइफ मतलब क्या होता है दोस्तों? इसका मतलब होता है वन्य जीव, जो वनों में जो जीव जंतु रहते हैं उनको कहते हैं wild life. Animal, bird and plant that live in their natural habitat. क्या बोल रहा है? एनिमल्स जो होते हैं, जो जीव जंतु होते हैं, बर्ड, पक्षी, प्लांट, जो भी पेड़ पौधे में, in their natural habitat called wild life. जो ये वन्य जीव होते हैं ये अपने आवास में रहते हैं। इनका आवास क्या है? जंगल। तो हैबिटेट मतलब क्या हो गया? जंगल। तो ये क्या करते हैं? जंगल में रहते हैं, इसको उनको क्या बोलते हैं? वन्य जीव, wild life. India is rich in wild life. India जो है उसमें वन्य जीव बहुत ज़्यादा हैं। There are number of species, there are, इसमें स्पीसीज मतलब क्या होता है? प्रजाति। तो हमारे इंडिया में क्या है ना, बहुत प्रकार के वन्य जीव की प्रजाति है, बहुत प्रकार के वन्य जीव मिल जाते हैं। Birds and plant found in our country. तो हमारे देश में क्या है, अलग अलग प्रकार के वन्य जीव मिलते हैं, पक्षी मिलते हैं, प्लांट्स मिल जाते हैं। Natural habitat of the wild life are found over all over India. क्या बोल रहे हैं? जो नेचुरल हैबिटेट, जो नेचुरल आवास है, वो जो उनका घर है, एक टप, एक प्रकार से उनका, जैसे हमारा घर है, हम घर पर रहते हैं, तो उनका जीव जंतु का घर भी क्या है, जंगल है। तो वो उनका क्या बोलते हैं, आवास बोलते हैं। घर का मतलब क्या होता है? आवास, ठीक है। तो उनका आवास हमारे पूरे इंडिया में हर जगह पर है। कहीं ज़रूरी थोड़ी है कि हरियाणा में जंगल है तो दूसरे राज्य में जंगल नहीं होगा, बट क्या है, हर राज्य में क्या है, जंगल है। फिर क्या है, some animal like elephant, lion, tiger, deer, rhinoceros, leopard etc. जैसे कि हाथी हो गया, शेर हो गया, टाइगर, चित्ता हो गया, डियर मतलब हिरण हो गया, और ये रिंकोर होता है गेंडा, लेपर्ड मतलब तेंदुआ, आर फाउंड इन इंडिया. ये सब क्या इंडिया में मिलते हैं। Many birds like peacock, doves, ducks, parakeets, pigeon, geese, crane etc have inhabited the forest and wetlands. ये सब क्या मिलते हैं हमारे इंडिया में, अलग अलग प्रकार की प्रजाति हमारे इंडिया में पाई जाती है। नेक्स्ट क्या है, conservation of renewable resources. Conservation क्या होता है दोस्तों? संरक्षण। क्या होता है? संरक्षण। तो हम इन वन्य जीवों का जो हमारे रिन्यूएबल सोर्सेज हैं, जो कि नवीकरणीय, जिनको हम बार बार उपयोग में ला सकते हैं, जैसे कि मैंने कल बताया था, उनको हम संरक्षण कैसे कर सकते हैं, उनको हम दोबारा से बचा कैसे सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, conservation means judicious and wise use of our resources. Conservation का जो मीन्स है, जुडिशियस मतलब होता है विवेकपूर्ण, एंड वाइज मतलब समझदारी से उसे हमें यूज करना चाहिए। When we use resources wisely as per our real needs and also think about the their replacement. क्या बोल रहे हैं कि हमें क्या करना चाहिए कि अलग हमारे जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं उनको समझदारी से उपयोग करना चाहिए, हमारी ज़रूरत के हिसाब से मुताबिक इसको प्रयोग करना चाहिए। Then it is called conservation. तो इसका क्या हो जाएगा, संरक्षण हो जाएगा। We should conserve our all natural resources. क्या बोल रहा है, हमें क्या करना चाहिए, हमारे सभी जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं सबको क्या करना चाहिए, कंजर्व करना चाहिए, सबका क्या करना चाहिए, संरक्षण करना चाहिए। वेदर रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल, चाहे वो नवीकरणीय हो या फिर अनवीकरणीय हो। अब हम पढ़ते हैं अलग अलग प्रकार की चीज़ों को हम कैसे कंजर्वेशन कर सकते हैं। जो फर्स्ट पढ़ते हैं हम कंजर्वेशन ऑफ एयर। जो ए हमारे वायुमंडल में जो एयर मौजूद है उसका हम कंजर्वेशन कैसे कर सकते हैं। Air is present all around us and it essential for life. क्या बोल रहा है, जो एयर है वो हमारे पूरे ब्रह्मांड में, पूरे वायुमंडल में उपस्थित है, हमारे चारों ओर उपस्थित है। फॉर इट्स कंजर्वेशन हमें क्या करना चाहिए, इसका कंजर्वेशन करना चाहिए। We should take step to avoid air pollution. हमें क्या करना चाहिए, एक अच्छा कदम उठाना चाहिए किसके लिए, एयर पोल्यूशन को ख़त्म करने के लिए। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, और बहुत ज़्यादा पौधे लगाएं। तो पौधे लगाएंगे तो क्या, पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ दे। तो यदि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड होगी तो वो क्या कर लेंगे, ग्रहण कर लेंगे, तो पॉल्यूशन क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। We should prevent smoke which is being added by various means. We should prevent, हमें क्या करना चाहिए, जैसे कि स्मोक मतलब क्या होता है, जैसे कि हम धूम्रपान करते हैं, ये सब क्या करना चाहिए, इनको अवॉइड करना चाहिए, इनको नहीं करना चाहिए। धूम्रपान मतलब कोई बीड़ी सिगरेट पिया है ना, ये सब क्या होते हैं, धूम्रपान होते हैं, ये सब नहीं हमें नहीं करना चाहिए। इनसे इनको क्या करना चाहिए, हमें नेगलेक्ट करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। We should plant tree to clean air. हमें क्या करना चाहिए, वायुमंडल को स्वच्छ रखने के लिए पौधे लगाने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है कंजर्वेशन ऑफ सनलाइट। सनलाइट क्या होता है, सूर्य की रोशनी, solar, solar energy. Conservation of sunlight include the wise use of solar energy. क्या बोल रहा है, जो कंजर्वेशन ऑफ लाइट है, वाइज समझदारी से हमें उसका क्या करना चाहिए, सोलर एनर्जी का उपयोग करना चाहिए ना। सन प्रोवाइड अस लाइफ, सूर्य हमें क्या करता है, एक, एक तरह से लाइफ प्रोवाइड तो करा। यदि सूर्य नहीं होता तो क्या ये दिन होता, क्या कुछ होता? नहीं होता। सभी चीज़ में क्या, यदि सूर्य क्या है, ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है, मैंने आपको पहले बताया था। All food is provide by sun as plant make their food by photosynthesis. सभी के सभी पौधे, सभी के सभी जो भोजन है वो किसकी सहायता से बनते हैं? सन की सहायता से। यदि सन नहीं होता, मान लीजिए कोई सब्जी हमने बो रखी है, यदि सूर्य की रोशनी उसको नहीं मिलेगी तो क्या वो सब्जी पकेगी? नहीं पकेगी। कुछ भी जैसे हम खेती करते हैं तो खेती में सूर्य की रोशनी की आवश्यकता होती है, यदि वो नहीं होएगा तो हम भोजन प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो वो क्या करते हैं, सूर्य की रोशनी लेकर फोटोसिंथेसिस करके और हमें भोजन को प्रोवाइड करवाते हैं। We can use solar energy in solar cookers. हमें क्या करते हैं, सोलर कुकर होता है उसमें शीशा लगा होता है, यदि उसमें सूर्य की रोशनी पड़ेगी तो उसमें जो खाना रखा होगा वो क्या हो जाएगा, पक जाएगा। Solar panel and many more devices that can run with the help of solar energy. Solar panel जैसे कि मैंने कल दिखाया था आपको, जो क्या करता है, सूर्य की रोशनी को ग्रहण करता है और बिजली बना देता है। तो इन सब में क्या करते हैं, हम सो, सोलर एनर्जी का उपयोग करते हैं।